एसी दर्दुनाक मौत हुई थी फिल्म सूर्यवन्शम की इस खुबसूरा तभीनेत्री की सूर्यवन्शम एक ऐसी फिल्म है जिसे हम लोग आए दिन टीवी पर देखते रहते हैं सूरेवन शम ऐसी फिल्म है जिसे हर एक व्यक्ती ने देखा है जो फिल्मों का दीवाना है 1999 में रिलीज हुई इस फिल्म में अमिताब बच्चन दिखाई दिये थे और साथ ही अमिताब बच्चन ने इस फिल्म में डबल रोल किया था लेकिन क्या आप लोगों से भिनेतरी के बारे में जानते हैं जिसने इस फिल्म में ठाकुर्भानू प्रताप के बेटे हीरा की पत्नी का किरदार ने भाया था आपको बता दे कि इस फिल्म में अमिताब बच्चन के साथ हीरा का किरदार निभाने वाली इस खुबसूरत भीनेत्री का नाम सौंदर्या था बता दे कि सौंदर्या मुख्य रूप से तेलगू फिल्मों में काम करती थी इसके अलावा उन्होंने मल्यालम, कानड़ और हिंदी फिल्मों में भी काम किया था सौंदर्या ने अपने फिल्मी करिया की शुरुवात 1992 में गंधरवार फिल्म से की थी सौन दर्या ने अपने 12 साल के फिल्म करियर में लगभग 100 सेकंड भी ज्यादा फिल्मों में काम किया था जिसमें बॉलिवुड की मशहूर फिल्म सूर्यवन शम भी शामिल है लेकिन अचानक उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी फिल्म जगत को हिला कर रख दिया बता दे की जब सौन दर्या 2004 के चुनाव में भारतिय जनता पार्टी के उम्मीतवारों के प्रचार हितू करीम नगर जा रही थी तब ही उसी समय उनका विमानधूर घटना गरस्त हो गया था जिसके चलते फिल्म एक ट्रे सौन दर्या का निधन हो गया था जब सौन दर्या का निधन हुआ था तब उस समय वह कई फिल्मों में काम कर रही थी जिन्हें उनकी मौत के बाद किसी तरह रिलीज किया गया था